हाँ, आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है आपके लिए। खास क्यों होने वाला है? इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है कि आज आप ये सीखोगे जो वाकई आपको सीखना चाहिए, ठीक है। इस चैप्टर की सबसे खास इंपॉर्टेंट चीज़ आज सीखोगे कि जैसे अपन हमारे देश के अंदर कोई कानून बनता है, है ना, तो आपके माइंड में क्वेश्चन नहीं आता कि यार कानून कैसे बन जाता है, है ना, कि कानून बनता कैसे है, ये सिस्टम जो है, और ये आप इसी लेवल पर सीख जाओगे इलेवेंथ में। ये बातें बाद में थोड़ी सिखाई जाती है, तो इसलिए ये चीज़ें बिल्कुल आपको मजबूती से सिखाना, और मैं इस तरीके से सिखाऊंगा कि बिल्कुल यहाँ फिट हो जाएगी, ठीक है। इसलिए वही बात, एक छोटा सा चार्ट बनाऊंगा, दिमाग में कैच करना है कि कोई बिल होता है वो कैसे कानून बन जाता है, कोई विधेयक होता है, विधेयक, बिल का मतलब विधेयक, वो आगे जाके कैसे लॉ बन जाता है, कानून बन जाता है, नियम बन जाता है, ठीक है। जब तक वो, पहली पूरी बात को सुनना, एक एक शब्द इंपॉर्टेंट है, जब तक वो विधेयक या बिल ही कहलाएगा जब तक वो कानून न बन जाए। या फिर दूसरे शब्दों में बोलूं कि जब तक कोई कानून ना बने, या फिर कानून बनने से पहले जो भी लाया जाता है लोकसभा या rajya sabha में, कानून बनने से पहले जो भी लाया जाता है दोनों सदनों में, वो विधेयक या बिल कहलाता है। जैसे ही लोकसभा या rajya sabha दोनों सदनों में पास हो गया, राष्ट्रपति ने सिग्नेचर कर दिए, तब जाके वो कानून बन जाता है, कानून का नाम दे दिया जाता है, ठीक है। पूरी बात को समझो कि हमारी जो पार्लियामेंट है, पूरी बात को समझना है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। पार्लियामेंट यानी कि संसद, ठीक है। संसद, इसके दो हाउस, दो हाउस का मतलब दो सदन, दो सदन, एक लोकसभा एक rajya sabha. कोई भी साधारण विधेयक जो होगा, पूरी बात को समझना है ना, साधारण विधेयक यानी कि नॉट मनी बिल, ठीक है, कोई मतलब मनी बिल नहीं होना चाहिए, तो इसको इंग्लिश में लिखा जाएगा नॉट मनी बिल। इसका मतलब नॉट मनी बिल का मतलब वो साधारण विधेयक की बात कर रहा है, धन विधेयक नहीं होना चाहिए, धन विधेयक के अलावा मनी बिल, साधारण विधेयक, ठीक है। साधारण विधेयक या जो मनी बिल नहीं होगा वो लोकसभा या rajya sabha दोनों में से किसी भी हाउस में या किसी भी सदन में भेजा जा सकता है। मैं किसकी बात कर रहा हूं? बिल की। बिल का मतलब विधेयक, विधेयक पार्लियामेंट में कैसे कानून बन जाता है वो वो सिस्टम सीखना है। जब तक कानून नहीं तब तक बिल या विधेयक कहलाता है। इसको तैयार किया जाता है पहले, उसको पार्लियामेंट के दोनों हाउस के अंदर भेजा जाता है, दोनों में से किसी भी के अंदर पहले भेजा जा सकता है, कोई टेंशन नहीं। कब? वो साधारण विधेयक हो तब। दूसरी कंडीशन, बट लेकिन लेकिन यह है कि अगर वो मनी बिल है, पूरी प्रोसेस जान लेना, अगर वो धन विधेयक हैं, धन विधेयक का मतलब पैसे टकों से रिलेटेड फाइनेंशियल जो भी बातें होगी वो मनी बिल होता है, वित्तीय बात कर लो, वो मनी बिल सबसे पहले लोकसभा में ही जाएगा, सबसे पहले लोकसभा में, ओनली एंड ओनली लोकसभा में जा, जाएगा, rajya sabha में नहीं जाएगा, बाद में जाएगा। लोकसभा अगर इसको यस कर देती है तो फिर ये rajya sabha में जाता है। अब rajya sabha में जाना कोई बड़ी बात नहीं है, मात्र एक फॉर्मेलिटी है। कैसे कि ऑलमोस्ट यस तो लोकसभा में होता है, वो rajya sabha में सिग्नेचर के लिए जाता है। rajya sabha के ऊपर इतना फोर्स है, इतना दबाव है लोकसभा का, इसमें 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 नहीं, साधारण विधेयक में नहीं, मनी बिल में इतना प्रेशर है कि उसको इस पर सहमति सहमति जतानी पड़ती है, स्वीकार करना ही पड़ता है। ठीक है, मतलब ये स्वीकार कर देगी, यस कर देगी, पक्की बात है, करना ही पड़ेगा। अब अगर इसने सोचा कि नहीं करूंगी, मुझे बिल थोड़ा सा चेंजेस करना चाहिए इसको, तो इसने कहा कि आपको इसमें थोड़ा सा चेंजेस करो। ठीक है, इन्होंने क्या कर दिया, संशोधन के लिए अमेंडमेंट कर दिया कि थोड़ा सा कुछ दो तीन बातें ऐसी है जिनमें आपको चेंज करना चाहिए। वापस लोकसभा को भेज दिया। लोकसभा ने कहा अरे क्या कोई चेंज नहीं होगा, वापस लोकसभा ने भेज दिया। ठीक है, मतलब ये एक बार के लिए सिर्फ और सिर्फ फॉर्मेलिटी के तौर पे भेज सकती है, लोकसभा ने कोई चेंज नहीं किया। चाहे तो चेंज कर भी सकती है, ऐसी बात नहीं है, इसकी बात को माने या ना माने, पूरी बात सुनना, rajya sabha ने कोई चेंजेस किए, लोकसभा के लिए मानना कोई बॉन्ड नहीं है, कोई बाध्यकारी नहीं है। उसकी मन में आएगी तो उसकी बात मानेगी, तो नहीं मानेगी वापस भेज देगी, भेज दिया। अब इसको सेकंड टाइम सिग्नेचर करने ही पड़ेंगे, करने ही पड़ेंगे, मस्ट है। फिर भी rajya sabha ने सोचा कि नहीं करूंगी, ठीक है, तो ज्यादा से ज्यादा 14 डेज तक रख ले, बस 14 दिन तक rajya sabha अपने पास किसी भी बिल, इस बिल को, धन विधेयक की बात है, सिर्फ धन विधेयक की, सिर्फ मनी बिल की बात कर रहा हूं मैं, मनी बिल की बहुत तगड़ा क्वेश्चन बनता है यहां से। मनी बिल को अपने पास रख सकती है। इंटरव्यू में सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आता है, क्योंकि बहुत डाउटफुल क्वेश्चन है, समझाना पड़ता है। और जिस दिन आप समझाना सीख गए ना, जैसे किसी भी बच्चे को या फिर अपने किसी फ्रेंड को आप समझाना सीख गए, इसका मतलब वो आपको टॉपिक समझ में आ गया। जब तक आप दूसरे को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, इसका मतलब आपके टॉपिक समझ में नहीं आया। तो ध्यान रखना, इसको 14 डेज के अंदर अंदर, मतलब 14 डेज का उसके पास टाइम है। अब 14 दिन तक rajya sabha ने अपने पास में ही रखा, कि ठीक है रख लेंगे अपने पास क्या है। चौदह दिन के बाद में ऑटोमेटिक बिल को पास मान लिया जाएगा, बस वो कुछ कहे या ना कहे, लोकसभा ये समझेगा, मेरे एक एक शब्द पर ध्यान देना, लोकसभा ये समझेगा कि बिल पास हो गया, बस। तो इसका मतलब ताकत देख सकते हो मनी बिल में, लोकसभा की ये ताकत है। लेकिन आपको जानना बहुत जरूरी है क्या कि एक तो 14 डेज का टाइम मिलता है rajya sabha को, एक बात क्वेश्चन आएगा। दूसरा, rajya sabha क्या कर सकती है, तो rajya sabha उसमें थोड़ा अमेंडमेंट कर सकती है, संशोधन करवा सकती है, कर सकती नहीं, अपना विचार रख सकती है कि ये ये बातें थोड़ी बहुत कर लो तो ठीक ही रहे। तो लोकसभा उस पर उसकी बात माने या ना माने कोई जरूरी नहीं, वापस भेज सकती है। और कभी-कभी ऐसा होता है rajya sabha वापस भी नहीं लौटाती, अपने पास पड़ा रहती है, पड़ा है तो कोई बात नहीं, 14 डेज के बाद बिल पास। कौन सा? सिर्फ मनी बिल। बहुत बड़ी चीज सीख गए और ये चीज सीख गए इधर। अब सुनना, उसका तो अलग मैटर था, बिल्कुल उस पर तो जाना ही मत। बिल पास हो गया कि मतलब दोनों सदनों में पास हो गया, क्योंकि 14 डेज बाद इसमें पास, तो इसमें तो पास पहले ही था। इसके बाद जाएगा राष्ट्रपति जी के पास। पूरी बात सुनना, राष्ट्रपति जी का मतलब होता है प्रेसिडेंट, और प्रेसिडेंट महोदय जी तुरंत सिग्नेचर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि प्रेसिडेंट महोदय का काम भी क्या है, सिग्नेचर। लेकिन साइन तो वो कर देंगे, लेकिन राष्ट्रपति जी के पास भी एक पावर है क्या, कि ये भी बिल को एक बार वापस भेज सकते हैं पुनर्विचार के लिए। तो राष्ट्रपति जी भी अगर एक बार बिल को भेज दिया, एक बार, सिर्फ एक बार भेजते ही लोकसभा ने कहा चलो वापस, तो तुरंत साइन, तुरंत साइन। अब वापस साइन करना मस्त जरूरी है, इनके कोई दिन का इशू नहीं है। राष्ट्रपति जी को दूसरी बार साइन करना ही पड़ेगा। अगर एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, तुरंत वापस भेज के साइन करवा लेंगे, बात खत्म। चलो ये बन गया कानून, बन गया। तो इस तरीके से कानून बनता है धन विधेयक के मामले में। इधर आओ, इसके अंदर क्या हुआ कि कोई साधारण विधेयक अगर है, उसको लोकसभा में भेजा, पास हो गया, rajya sabha में भेजा, पास हो गया, ठीक, दोनों सदनों में सहमति बन गई और पास हो गया, गया राष्ट्रपति जी के पास। पूरी बात सुनना है ना, राष्ट्रपति जी का मतलब president, president same voice issue, signature कर देंगे, नहीं करेंगे तो एक बार वापस लौटा देंगे, तो वापस भेज देंगे, करो साइन, कर देंगे साइन, ठीक है। चलो ये बिल बन गया, और ये जो बिल था, सॉरी बिल नहीं बन गया, कानून बन गया, ये लो कानून बन गया। इस तरीके से कानून, बिल एक कानून बन जाता है। फिर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन तो मुझे पता है उठ रहा होगा, और उठना भी चाहिए, क्या कि अगर लोकसभा में पास हो गया, rajya sabha में पास नहीं हुआ तो, क्योंकि यहां तो चलो 14 डेज, इस सिर्फ इसके अंदर तो 14 डेज की दादागिरी कर लिया आपने, साधारण विधेयक में अगर rajya sabha में नहीं हुआ तो, बिल्कुल सही सोचा आपने, उसका मैटर अलग है। साधारण विधेयक अगर यहां गया, हो गया पास, यहां गया नहीं हुआ पास, इन्होंने असहमति जता दी और मामला इतना बढ़ गया कि दोनों के बीच में, दोनों के बीच में डिसएग्रीमेंट हो गया। दोनों के बीच में क्या हो गया, डिसएग्रीमेंट का मतलब होता है गतिरोध हो गया, गतिरोध हो गया दोनों के बीच में, ऐसा मानो कि लड़ाई हो गई, डिस्प्यूट बढ़ गया। डिस्प्यूट बढ़ गया तो फिर दोनों के बीच में एक ऑप्शन होता है, वो राष्ट्रपति जी के पास में होता है, ठीक है। तो राष्ट्रपति जी महोदय क्या करेंगे, इनकी एक जॉइंट सेशन बुलाएंगे, ठीक है, जॉइंट सेशन, यानी कि इसे बोला जाता है दोनों की, दोनों को इकट्ठा करके संयुक्त अधिवेशन, हाँ सॉरी, संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाएगा। संयुक्त अधिवेशन का मतलब है जिसमें rajya sabha और लोकसभा दोनों बैठेंगे, दोनों के rajya sabha को और लोकसभा को दोनों को राष्ट्रपति जी महोदय दोनों की मीटिंग करके शांत कराएंगे मामले को, ठीक है। और इसके अंदर राष्ट्रपति जी जब कराएंगे तो उसमें बैठेंगे लोकसभा के स्पीकर, यानी कि जो लोकसभा अध्यक्ष है ना वो इनकी अध्यक्षता करेंगे, मतलब मॉनिटर वो होंगे, लोकसभा अध्यक्ष को बिठाया जाएगा। फिर सहमति बनाई जाएगी और कानून जब बनेगा वो कि चलो हाँ ठीक है थोड़ा मोटा देख लें कर करा के शांत मामला करा देंगे राष्ट्रपति जी, उसे बोला जाता है ज्वाइंट अधिवेशन, संयुक्त अधिवेशन, ज्वाइंट सेशन। इसके बाद में फिर लोकसभा का तो हो जाएगा स्पीकर, लोकसभा स्पीकर यानी कि लोकसभा का अध्यक्ष, और प्लस rajya sabha के हो जाएंगे चेयरमैन, यानी कि rajya sabha के हो जाएंगे आपके सभापति। ये दोनों जनों की राय लेके फिर उसको कानून बना देंगे, कानून बन जाएगा। ये है सिस्टम। इस पूरे प्रोसेस को जब तक आप नहीं जानोगे ना, फिर पढ़ने का कोई मजा नहीं है। और मेरे हिसाब से मैंने बहुत इजी समझाने की कोशिश की, आपके दिमाग में फिट हो गया होगा। इसका मैटर अलग है, इसका साधारण विधेयक यानी जो मनी बिल नहीं हो, मनी बिल के अलावा जो भी बिल है उसमें यह मैटर है। समझ में आ गई? इस चार्ट को अपने दिमाग में और अपनी कॉपी में फिट कर लेना। इसके बाद में अपन बात करते हैं थ्योरी की। बड़ा मज़ेदार चैप्टर है, बहुत कुछ सीखने को आपको मौका मिल रहा है, दोनों लैंग्वेज में मिल रहा है, इसका आपको फ़ायदा उठाना है, ठीक है। हाँ, अब देखो क्वेश्चन। तो मैं जितने भी चार्ट बनवाता हूँ क्वेश्चन से पहले, उन चार्ट को बहुत ज़्यादा अच्छे से बार बार कह रहा हूँ लर्न करना है, ठीक है। और क्या क्या करो, इस क्वेश्चन के जस्ट ऊपर ही बना लिया करो, ठीक है ना। तो अब लेते हैं इसका क्वेश्चन, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और मैं तो ये मानता हूं कि पक्का ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। क्वेश्चन और सीखने को तो बहुत कुछ मिलेगा कि how does the parliament make laws, यानी कि संसद कानून कैसे बनाती है। या फिर क्वेश्चन ये आ जाए कि what are the stages a bill passes through to become a law, describe, यानी कोई विधेयक कानून बनाने के लिए किन किन अवस्थाओं से, किन किन स्टेज से गुजरता है, उसका वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन आ जाए, बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन, पूरा नहीं हुआ है अभी।
चार से पाँच नंबर में आ सकता है क्वेश्चन, है ना, फोर मार्क्स में तो पक्का आ सकता है, इसलिए भी एक बोर्ड और भरेगा। तो आंसर पहले समझना है बहुत अच्छे से, और जो जिस अकॉर्डिंग मैं लिख रहा हूँ ना, लैंग्वेज वही होनी चाहिए, पॉइंट्स वैसे ही बनाने हैं आपको, ठीक है। जैसे कि स्टार्टिंग में थोड़ा सा अपन इसका बेस तैयार करेंगे कि संसद का प्रमुख कार्य अपनी जनता के लिए कानून बनाना है, है कि नहीं। The basic function of any legislature is to make laws for its people, यानी कि किसी भी संसद का क्या मेन काम है, उसकी जनता के लिए कानून बनाना। कानून बनने की प्रक्रिया में किसी विधेयक को कई अवस्थाओं से, कई अवस्थाओं से, जो क्वेश्चन था ना वही, कई अवस्थाओं से गुजरना पड़ता है, अलग अलग स्टेज से गुजरना पड़ता है, ठीक है। यानी कि follow a bill through the legislature process, और वो कौन कौन सी प्रोसेस है which are following, जो निम्नलिखित हैं। पहली, विधेयक का प्रस्तुतिकरण, इंट्रोडक्शन ऑफ अ बिल। सबसे पहले बिल का इंट्रोडक्शन किया जाएगा, ठीक है, कि क्या है बिल, उसको देखा जाएगा, उसके बारे में बताया जाएगा कि हम इस इस मुद्दे पे, इस इशू पे कोई बिल लेके आना चाहते हैं, ये ये कुछ कंडीशंस है। लेकिन अपन अगर स्कूल जाते हैं, ठीक है, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, तो उससे पहले अपन क्या सोचते हैं कि वहाँ की कंडीशन क्या है। कंडीशन का सेंस ये है कि स्कूल अगर जा रहे हो तो सपोज स्कूल सात बजे लग रहा है, आठ बजे लग रहा है, दस बजे लग रहा है, नौ बजे, जब भी जिस भी टाइम लग रहा है उस टाइम जाना पड़ेगा। दूसरा, स्कूल यूनिफॉर्म में जाना पड़ेगा, जो भी उनका सिस्टम है उस अकॉर्डिंग जाना पड़ेगा, जो भी है ना। वैसे ही इसमें भी जब हम बिल रख रहे हैं तो पहले सबसे पहले बिल कहाँ, कैसे हैं, कौन सा बिल, किस तरह का बिल, ये सब बातें जानेंगे, कहाँ रखें, किसको दें, है ना। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन ऑफ अ बिल, यानी कि प्रस्तुतिकरण। तो प्रस्तावित कानून की सबसे पहले कोई भी बिल होता है ना, वो बिल क्या होता है, वो सबसे पहले कहलाता है विधेयक। ध्यान रखना, कोई भी कानून बनने से पहले वो विधेयक कहलाता है। संसद का मेन काम है कानून बनाना। पूरी बात को ध्यान से सुनना, मेरे एक एक शब्द इंपॉर्टेंट होंगे। संसद का, पार्लियामेंट का सबसे इंपॉर्टेंट काम है कानून बनाना। लेकिन कानून जब तक नहीं बना उससे पहले वो क्या होता है, जब उसको बनाने के लिए लाया जाता है वो कहलाता है विधेयक। कानून बनने से पहले जो लाया जाता है वो कहलाता है विधेयक। विधेयक अगर पास हो गया तब कहलाता है कानून, ठीक है। यानी कि bill is draft of a proposed law, ठीक है, प्रोपोज्ड लॉ। इसके बाद में विधेयक जिस मंत्रालय से संबंधित होता है वही मंत्रालय उसका प्रारूप तैयार करता है, फिर यह प्रारूप बनाता है। The draft of any bill is prepared by the concern ministry. देखो, जो भी विधेयक या बिल, ठीक है, जो भी बिल जिस डिपार्टमेंट का होगा, जिस डिपार्टमेंट का होगा, जिस मंत्रालय का होगा, वही उनको तैयार करते हैं। जैसे कि अगर आपको कोई स्पोर्ट्स के अंदर कुछ ऐसा मान लो कि कोई ऐसा गेम है जिसको आप इंटरनेशनल नेशनल लेवल पर हमारे देश के अंदर लागू करना चाहते हो, तो वो फिर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री उसको बिल, बिल को लेके आएगी। या फिर जैसे आपकी बुक में एग्जांपल दे रखा है कि लड़कियों की एज वाला, कि शादी की एज 18 ईयर्स रखी गई है, अगर 18 से उसको 21 किया जाए, है ना, ऐसा अगर कुछ बिल ला दिया जाए कि 18 से की बजाय 21 साल लड़कों के बराबर ही उनकी एज कर दी जाए, अगर ऐसा बिल लाना है तो फिर वो विधि विभाग जो कानून वाला डिपार्टमेंट है, लॉ डिपार्टमेंट, वो लेके आएगा। मतलब जो भी जिस भी डिपार्टमेंट का बिल है वो वही विभाग या डिपार्टमेंट उसको तैयार करेगा। जैसे कि मैथ्स का आपके स्कूल पर अपन बात कर लेते हैं, अगर मैथ्स का, मैथ्स में कुछ चेंजेस करना है तो मैथ्स के सर जो हैं वो कुछ बताएंगे, मतलब अलग अलग डिपार्टमेंट जो होते हैं अलग अलग सब्जेक्ट के, वैसे ही इसमें, ठीक है। तो वही मंत्रालय उसका प्रारूप या फिर उसको ड्राफ्ट को तैयार करेंगे, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। फिर यदि विधेयक धन विधेयक नहीं है, बहुत बड़ी चीज है, if the bill is not a money bill. अब आपको सारी बातें समझ में आएगी क्योंकि अपन लोकसभा की ताकत पढ़ चुके हैं, लोकसभा की पावर पढ़ चुके हैं, उसमें हमने ये पढ़ लिया था कि मनी बिल सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में लाया जाता है, इसका मतलब rajya sabha में नहीं लाया जाता, सबसे पहले लोकसभा में लाया जाएगा और लोकसभा में वो पास होगा। यही चीज यहां पर लिखी हुई है, if the bill is not a money bill, अगर कोई बिल मनी बिल नहीं है तो फिर उसको कोई से भी सदन में, कोई से भी हाउस में लाया जा सकता है या फिर रखा जा सकता है। समझ गए क्या करने जा रहे हैं अपन? अभी अपन बिल को लेके आए हैं, विधेयक को लेके आए हैं। अब हम भेजना चाहते हैं rajya sabha में भेजें या लोकसभा में भेजें, वहीं पर हम रुकेंगे। रुके, हमने देखा कि हमारा बिल कौन सा बिल है, कि कहीं धन विधेयक तो नहीं है, कहीं मनी बिल तो नहीं है, कि मनी बिल तो नहीं है, तो फिर हम rajya sabha में भेज सकते हैं, वहां पास हो गया तो फिर लोकसभा में भेज देंगे, या फिर लोकसभा में भेज देंगे, rajya sabha में भेज देंगे, दोनों में परमिशन है। बस ध्यान ही रखना है धन विधेयक यानी मनी बिल नहीं होना चाहिए। बात समझ में आ गई, फिट हो गई, शाबाश। यानी कि संसद के, हाँ अगर नहीं है तो संसद के किसी भी सदन यानी कि लोकसभा या rajya sabha में कोई भी सदस्य, कोई भी सदस्य कौन, जो भी संसद का सदस्य होगा, यहाँ वो थोड़ा सा ठीक कर लेना, कोई भी संसद सदस्य इस विधेयक को पेश कर सकता है, ठीक है, दोनों सदनों में कोई से में भी। Within the parliament, a bill may be introduced in the Lok Sabha and Rajya Sabha by a member of the house. जो भी हाउस का, उस सदन का मेंबर है, लोकसभा तो लोकसभा, rajya sabha तो rajya sabha, वो रख सकता है। चलो समझ में आ गई बात। एक चीज और है, अब आप सोचोगे तो फिर ये बिल लेके जाएगा कौन, है ना भाई। डिपार्टमेंट का पता चल गया कि स्पोर्ट्स, लेकिन स्पोर्ट्स के तो बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, उसमें कौन लेके जाएगा, तो वो मिनिस्टर, कौन सा मिनिस्टर, जो कैबिनेट मिनिस्टर होगा, जो स्पोर्ट्स का मिनिस्टर होगा, वो ही लेके जाएगा। जिस डिपार्टमेंट से जो आएगा वो तो पहले बिल को तैयार करेंगे, फिर उसको लेके जाएंगे सदन में उसी डिपार्टमेंट का बनाया गया मंत्री, ठीक है, यानी कि जिस विषय का विधेयक हो उस विषय से जुड़ा मंत्री ही अक्सर विधेयक को पेश करता है। मंत्री जी का यही काम है, सारा कुछ तैयार करके देते हैं, मंत्री जी ले जाके दे देते हैं या फिर उसको बांट देते हैं, सामान लो पढ़ देते हैं। But after a minister responsible for the subject introduce the bill, ठीक है। बट आफ्टर ए मिनिस्टर, वही मंत्री रिस्पॉन्सिबल होगा उस सब जिस सब्जेक्ट का, जिस विषय का वो मंत्री हैं, वो इनको लेके जाएगा। फिर देखो, अब आप अपने एक बात लिखी थी ऊपर यहाँ कि मनी बिल नहीं होना चाहिए, तब हम दोनों सदनों में ले जा सकते हैं। तो दिमाग में क्वेश्चन उठ गया, तो फिर मनी बिल कहाँ लेके जाएंगे? हालांकि आपको पता है, लेकिन इस आंसर के लिए तो लिखना पड़ेगा ना। वो नीचे लिख दिया कि धन विधेयक को केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, लोकसभा में पारित हो किया जाता है, फिर पारित होने के बाद में rajya sabha में भेज दिया जाता है। लेकिन लाया तो कहाँ जाता है सबसे पहले? लोकसभा में। मनी बिल को ध्यान रखना, मनी बिल को सबसे पहले कहाँ लाया जाता है? लोकसभा में। लेकिन बाकी कोई सा बिल हो किसी भी सदन में भेजा जा सकता है, ठीक है। तो money bill can be introduced only in Lok Sabha. हालांकि लोकसभा में पास होने के बाद में rajya sabha में जा सकता है, लेकिन सबसे पहले किस में आएगा? लोकसभा में। इसके अलावा कोई सा भी बिल हो वो कहाँ जाएगा? वो किसी में भी जा सकता है, पहले कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये तो सबसे पहले इसी में जाएगा। तो money bill can be introduced only Lok Sabha, once pass there it is sent to the Rajya Sabha. Rajya Sabha को भेज दिया जाता है। वैसे rajya sabha की सहमति हो या ना उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो पास ही है। ये होगी पहली बात। सेकंड स्टेप, दूसरा चरण, विधेयकों पर विचार विमर्श अधिकतर संसद। अच्छा एक बात और बताऊं मैं आपको, यहां मामला हो गया कि मनी बिल को तो लोकसभा में भेज दिया, बाकी सब बिल तो वो किसी सदन में भेज दिया, कोई समय छूट है। अब यहां भेजने के बाद, भेजने से पहले एक सिस्टम और है कि आजकल ज़्यादातर हमारे संविधान के अंदर बहुत सारे सिस्टमेटिक ढंग से अपन काम करते हैं, हमारा देश में सिस्टम बहुत तगड़ा काम करता है। संसदीय समितियां हैं हमारे यहाँ, ठीक है, यानी कि हमारी कुछ संसदीय समितियां क्या करती है, यानी कि मैं अगर बात करूँ large part of discussion on the bills takes place in the committees. कुछ कमिटीज़ हैं, पार्लियामेंट्री कमिटीज़ हैं। ये जो कमिटीज़ हैं ये क्या करती हैं कि जो भी बिल होगा उस पर डिस्कशन करती है, ठीक है। जो भी संसदीय समितियां होगी, समिति बना रखी होती है। और इस समिति की खास बात क्या है, इस इन जितनी भी समितियों के समिति बनाते हैं अपन, इनमें सभी दलों के, सभी पार्टियों के आदमी होते हैं। बीजेपी का होगा, कांग्रेस का भी होगा, आम आदमी पार्टी का, बसपा का भी, सपा का भी, जितनी भी पार्टियां हैं सबका एक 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 बंदा ले लिया जाता है। तो मतलब सभी का प्रतिनिधित्व होता है। तो इसका मतलब फैसला जो भी ये करेंगे, मिल बैठ के करेंगे, वो सही होगा, है ना। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि कमेटी अगर जैसे अभी सपोज बीजेपी गवर्नमेंट है तो कमेटी बीजेपी गवर्नमेंट की होगी, तो फिर तो कमेटी बनाने का मतलब ही क्या है, क्योंकि वो तो अपना डिसीजन अपने पक्ष में ही लेंगे। इसलिए कमेटी खास बात यह है कि कमेटी में सभी दलों के लोगों को रखा जाता है, सभी पार्टियों के लोगों को रखा जाता है। इसका मतलब जो भी काम होगा शानदार होगा, सभी को बराबर, सबसे पूछा जाएगा, बताओ भाई, बताओ बताओ।
तो बिल सबसे पहले कमेटी जांच लेती है, उसमें कोई कट काट छांट करनी है, कम ज़्यादा करनी है तो कर देते हैं, फिर उसको सदन में रखा जाता है। और ऑलमोस्ट वो वहाँ अगर संसद वो जो समितियाँ होती हैं वहाँ पर बिल ऑलमोस्ट पास हो जाता है, क्योंकि वो छोटी मोटी गलती वहीं सोल्व कर देते हैं। फिर सदन में तो सिर्फ वोटिंग होती है, बात खत्म। ठीक है, तो ध्यान रखना कि विधेयकों पर विचार विमर्श अधिकतर संसदीय समितियों में होता है। ठीक है, इसके बाद में समिति की सिफारिशों को सदन में भेज दिया जाता है और इन समितियों में सभी संसदीय दलों, अच्छा यहीं तक रुको अभी पहले, यानी कि large part of discussion on the bill takes place in the committees, the recommendation of the committee is is then sent to the house. एक बार इनकी बात सुन लेते हैं और फिर डिस्कशन करने के बाद में उसको हाउस में भेज दिया जाता है, बस। तो इसका मतलब वो लगभग बिल पास ही है फिर, क्योंकि छोटी मोटी कांट छांट होती है वो समितियां वहीं गड़बड़ कर देती है, कोई ठीक हो सही कर देती है मतलब। तो लास्ट में फिर अपने और लिखा, इन समितियों में सभी संसदीय दलों को प्रतिनिधित्व प्राप्त होता है, इसी कारण इन समितियों को लघु विधायिका भी कहते हैं। लघु विधायिका मतलब मिनी Legislature या फिर मिनिएचर Legislature भी कहते हैं। लघु विधायिका का मतलब छोटा, ऐसा मान लो कि छोटा संसद, क्योंकि आधा काम तो यही कर देते हैं संसदीय। अब एक लाइन इंग्लिश वाले में लिख देता हूं क्योंकि मैंने इसके बाद में एक लाइन लिखनी है इसके बाद में, ठीक है, इसके बाद में अपन यहाँ लिख देता हूँ मैं आपको लाइन, कौन सी लाइन, ये कि इन समितियों में सभी संसदीय दलों को प्रतिनिधित्व प्राप्त होता है। देखो ध्यान से पढ़ो, इन समितियों में सभी संसदीय दलों, दलों का मतलब सभी पार्टियों का, हाँ सभी पार्टियों को बराबर तरीके से अपन उनको एक एक बंदा लेते हैं, ठीक है। तो ये लाइन है, all parliamentary parties get representation in these committees. इन कमेटियों के अंदर सभी राजनीतिक जो संसदीय दल हैं उनका बराबर भागीदारी उनकी होती है। तो इसके इसका मतलब मामला सही है, इसीलिए इनको क्या कहते हैं, लघु विधायिका भी कहते हैं। तीसरा और लास्ट चरण, इस चरण में विधेयक, अब देखो यहाँ काम हो गया, जांच कर ली इन्होंने, सदन में भेज दिया, हाउस में भेज दिया, अब बस वोटिंग होगी। जो मैं वोटिंग का मतलब जैसे पक्ष और विपक्ष होते हैं वोट हो जाएंगे उस बिल पर। इस चरण में विधेयक पर मतदान होता है। In the third stage the bill is voted upon. जब कोई सामान्य विधेयक, ध्यान रखना एक वर्ड यूज किया गया सामान्य विधेयक, धन विधेयक की बात नहीं करी गई है, धन विधेयक का मामला लोकसभा में जाता है। जब कोई सामान्य विधेयक एक सदन द्वारा पारित कर दिया जाता है तब दूसरे सदन में भेज दिया जाता है और दूसरे सदन में भी सेम वही सिस्टम इसी प्रक्रिया से गुजरता है। यानी कि जैसे कोई बिल है, सामान्य बिल की बात कर रहे हैं, सामान्य बिल क्योंकि मनी बिल तो लोकसभा में पास हो जाएगा, बात खत्म। सामान्य बिल अगर rajya sabha में पास हो गया तो फिर rajya sabha लोकसभा को भेज देगी, लोकसभा में पास हो गया तो वो बिल बन जाता है, राष्ट्रपति फिर जाता है राष्ट्रपति जी के सिग्नेचर होने, बस ऑलमोस्ट राष्ट्रपति सिग्नेचर कर ही देते हैं, राष्ट्रपति जी वैसे सिग्नेचर ही है, तो फिर वहाँ सिग्नेचर होने के बाद वो बिल बन जाता है, वो भी आगे लिखा दूंगा। यानी कि in the third stage the bill is voted upon if a non money bill, Non money bill is passed by one house, it is sent to the other house where it goes through exactly the same procedure. ये सेम प्रोसीजर वो हाउस करता है, उसमें पास करके वापस भेज देता है। तो इस तरीके से सिस्टम चल जाता है। और ये जो बिल है फिर राष्ट्रपति जी साइन होने के बाद में एक बिल एक कानून बन जाता है, एक लॉ बन जाता है, एक विधेयक एक कानून बन जाता है, या फिर बिल एक लॉ बन जाता है। ठीक है, इस तरीके से अभी थोड़ा सा और लिखेंगे अपन। हाँ, अब देखो बात, नेक्स्ट बात ये है, मैं आपको फिर बता दूं, हमेशा क्या होता है कि आंसर लिखना आना चाहिए, कितना लिखना है, क्या-क्या लिखना है, ये मैं आपको फिर जोर देके समझाता हूँ। खूब सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, स्किप करके चले जाते हैं, थोड़े फास्ट निकल जाते हैं, ध्यान नहीं देते, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, लेकिन पूरी बातों को समझे बिना फिर आपको पता नहीं ये सब्जेक्ट बहुत आ, मुश्किल हो जाएगा वरना। तो ध्यान ही रखना है कि अगर यही क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 की बात कर रहा हूँ मैं, अगर यही क्वेश्चन 3 मार्क्स में आता है तो वो एक बोर्ड तो जो पिछले वाला आपने अभी जो जस्ट किया वो भर, वो लिखना है आपको, उसके अलावा सीधा ही फिर ये लिखना है इतना सा ही। फिर बीच वाली जो ये बात है ना, ये आप स्किप कर सकते हो किसके अंदर, अगर क्वेश्चन 3 मार्क्स में आता हो तो, और अगर क्वेश्चन 4 मार्क्स में आता है तो फिर आपको ये चीज़ें भी लिखनी है। समझ में आ गई? ठीक है। और याद तो इसको भी करना है क्योंकि ये क्वेश्चन अलग से पूछा जा सकता है। बताता हूँ कैसे कैसे, पूरी बात को समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये और नेक्स्ट वाला भी एक से बड़े एक चैप्टर है समझने वाले, और बहुत कुछ सिखा रही है आपको NCERT, बहुत कुछ सिखा रही है। इतना फायदा रहेगा आपको जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करने बैठोगे ना, तो ये सारी बेसिक चीज़ें आपके कवर हो रखी होगी, सीधा डायरेक्ट आप ऑन स्पॉट उसको फटाफट समझ में आने लग जाए, अच्छा ये है ये, क्योंकि ये अभी हिस्ट्री है, ये बेस है। ठीक है, तो फिर वो वाली चीज़ है कि यदि प्रस्तावित विधेयक पर, अब जैसे अपन ने बात कह दी कि दोनों सदनों में बिल चला गया, लेकिन अब बिल जैसे ही गया ना, विधेयक जैसे ही गया और दोनों सदनों के बीच में तनातनी हो गई, लोकसभा और rajya sabha के बीच में तनातनी हो गई, उनके बीच में बात नहीं बनी, गतिरोध उत्पन्न हो गया। ठीक है, और एक दूसरे ने डिसएग्रीमेंट हो गया कि नहीं हम नहीं मानते तुम्हारी बात, वो कह रहा है कि नहीं नहीं हमारी सही है, वो कहता है नहीं नहीं सही नहीं है। अब क्या करें? तो अगर ऐसी कंडीशन हो जाए ना, तो अब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, सॉरी वो प्रेसिडेंट साहब जो राष्ट्रपति महोदय हैं, उनकी याद आती है, और वो क्या करते हैं, इन दोनों को बिठा के दोनों की लड़ाई को शांत करते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखना। और उसे हम बोलते हैं जब दोनों की राष्ट्रपति और इनको बोलते हैं जॉइंट, मतलब संयुक्त अधिवेशन, यानी कि जॉइंट सेशन, जॉइंट सेशन बोलते हैं, संयुक्त अधिवेशन बोला जाता है जब दोनों लोकसभा और rajya sabha को बिठा के काम किया जाता है। अब मैं दो बातें बताऊंगा, थोड़ी साइड में एक्स्ट्रा लिख लेना। ये वाली बात हमारे संविधान के आर्टिकल 108 में लिखी हुई है, अनुच्छेद 108। कौन सी बात? ये वाली। ठीक है, चलो इधर हिंदी में लिख देता हूँ, उधर इंग्लिश में लिख दिया। अनुच्छेद 108, ठीक है, ये सभा यानी कि ये वाली बात की अगर कोई बात दोनों के बीच में बिगड़ गई तो दोनों के बीच में गतिरोध उत्पन्न हो गया, तो जॉइंट सेशन हमारे आर्टिकल 108 परमिशन देता है कि जॉइंट सेशन राष्ट्रपति जी बुला सकते हैं। ठीक बात है, कहीं साइड में लिख लेना 108 में, क्योंकि साथ साथ कुछ आर्टिकल्स भी आपको याद करवा दूं तो बेटर होगा। चलो ठीक है, क्या कि यदि प्रस्तावित विधेयक पर दोनों सदनों के बीच मतभेद हो तो उसे संसद के संयुक्त अधिवेशन के माध्यम से सुलझाने की कोशिश की जाती है। If there is disagreement between the two houses on the proposed bill, attempt is made to resolve it through joint session of parliament. ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, संयुक्त सेशन मतलब संसद के द्वारा मतभेद सुलझाने की काम कोशिश किया जाता है और राष्ट्रपति महोदय ये काम करते हैं। अब मेरी बात सुनो, आपके माइंड में फिर क्वेश्चन आ रहा होगा कि लोकसभा भी आ रही है, rajya sabha भी आ रही है, राष्ट्रपति दोनों के बीच में सुलझाने का काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन इनमें जो मॉनिटरिंग लीडर कौन होगा, अध्यक्षता कौन करेगा? तो अध्यक्षता करते हैं लोकसभा का अध्यक्ष, यानी कि लोकसभा स्पीकर। बहुत बड़ी बात बता रहा हूं, ये भी मैं साइड में ही लिख देता हूं, लोकसभा स्पीकर। पूरी बात समझ लेना, लोकसभा का अध्यक्ष जो होते हैं वो इन इस अधिवेशन की, इस जॉइंट सेशन की अध्यक्षता करते हैं। समझ में आ गई? जैसे हमारी स्कूल में अगर कोई मीटिंग होती है, कॉलेज में जब मीटिंग होती है, कहीं ऑफिस में मीटिंग होती है, तो स्कूल के अंदर कौन बैठते हैं? मेन कौन बैठेंगे? Principal sir. कॉलेज में जो भी हमारे प्रोफेसर सर जो भी होंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर कौन बैठेंगे? लोकसभा अध्यक्ष को बिठाया जाएगा। ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष अध्यक्षता करेंगे राष्ट्रपति जी की निगरानी में। बात समझ में आ गई? फिर चलो भाई ठीक है, सहमति बन गई, दोनों के बीच में सहमति बन गई। अब क्या करें कि अब ऐसा कानून बना दे। उस टाइम पर लोकसभा अध्यक्ष और जो rajya sabha के सभापति हैं, जो चेयरमैन ऑफ rajya sabha और स्पीकर ऑफ लोकसभा, इन दोनों की सहमति से कोई कानून बनेगा, राष्ट्रपति जी सिग्नेचर कर देंगे। अब प्रोसेस समझ में आ गया? चलो, तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा कि जब लोकसभा और rajya sabha दोनों सदनों के बीच में कोई डिसएग्रीमेंट हो गया, या फिर डिसएग्रीमेंट का मतलब कोई गतिरोध उत्पन्न हो गया, असहमति हो गई, तो उनके बीच तो फिर क्या किया जाता है? तो आप ये लिखेंगे, तो फिर उनके बीच उनके बीच में ज्वाइंट सेशन यानी कि संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है। ठीक, फिर दूसरी बात, ये सिर्फ विधेयक की बात है। अब एक मेन चीज धन विधेयक के बारे में और लिखा है मैंने, हालांकि मैंने आपको ये कहा भी था कि धन विधेयक सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले लोकसभा में लाया जाता है, ये फिक्स है। लोकसभा में पास होने के बाद में ऑलमोस्ट पास है, फिर जाता है rajya sabha के पास, पूरी बात फिट करो दिमाग में, फिर जाता है राज्य rajya sabha के पास में फॉर्मेलिटी के तौर पे, एक रेस्पेक्ट के तौर में कि अपने बड़े बुजुर्ग हैं उनको दे दिया जाए, है ना। अब rajya sabha में क्या होता है, rajya sabha अगर उसमें कुछ चेंजेस करती हैं, तो ठीक है कर दे। और लोकसभा के पास जब वापस आएगा चेंज हो गए, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि लोकसभा उसकी बात को माने या ना माने, वो उस पर डिपेंड करता है। फिर भी rajya sabha एक काम ये कर सकती है, उसको बिल पसंद नहीं आया तो वो उसको अस्वीकार नहीं कर सकती, ठीक है, मतलब वो उसको मना तो कर ही नहीं सकती कि ये बेकार है, मन में रख ले चाहे बेकार है तो है। चौदह दिन का टाइम है, फोर्टीन डेज का टाइम है। अगर rajya sabha चौदह दिन के अंदर बिल को वापस भेज देती है तो ठीक है, या अपने पास में रखती है तो रख ले, पंद्रहवें दिन बिल पास हो जाएगा। फोर्टीन डेज होते ही लोकसभा क्या सोचेगी कि फोर्टीन डेज हो चुके हैं, बिल पास हो गया। अब हुआ नहीं, rajya sabha ने सहमति नहीं दी, कोई जरूरत नहीं, आपको फोर्टीन डेज मिल गए। तो अब आप समझ सकते हो कि इस मनी बिल के अंदर सारी की सारी पावर लोकसभा के पास है, ठीक है। इस लेकिन आपको लिखना है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कितने दिन तक रख सकता है, क्या कर सकता है कौन, rajya sabha. तो ध्यान रखना कि धन विधेयक के मामले में rajya sabha उसे या तो स्वीकार कर सकती है या संशोधन प्रस्तावित कर सकती है। बात तो बड़ी अच्छी लिखी हुई, यहां तक तो मामला आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ हाँ rajya sabha क्या कर रही है, लेकिन rajya sabha आगे सुनो, लेकिन वह धन विधेयक को अस्वीकार कभी नहीं कर सकती। It is if it is a money bill, the Rajya Sabha can either approve the bill or suggest changes but cannot reject it. Reject नहीं कर सकती, ठीक है। If it takes no action within 14 days, the bill it deemed to have been passed. समझ में आ गई? लेकिन यदि rajya sabha चौदह दिनों तक उस पर कोई डिसीजन ना ले, कोई निर्णय ना ले, तो rajya sabha द्वारा पारित मान लिया जाता है कि ठीक है साहब, rajya sabha खुश है, rajya sabha की हाँ है, जबकि rajya sabha ने बेचारी चुप है, मौन है, लेकिन वो बिल पास हो गया। बहुत बड़ी बात है। दो चीजें सीखे क्या, पहली चीज तो ये कि वो रिजेक्ट नहीं कर सकती, ठीक है, मतलब अस्वीकार नहीं कर सकती। दूसरी, चौदह दिन तक अपने पास रख सकती है और उसके बाद में उसको पास मान लिया जाएगा। और फिर तीसरी बात यह भी है कि हाँ, वो संशोधन कुछ प्रस्तावित कर सकती है, अपनी कुछ राय तो रख सकती है, लेकिन नीचे लाइन भी सुन लो, साथ ही विधेयक के बारे में rajya sabha द्वारा प्रस्तावित संशोधनों को लोकसभा मान भी सकती है और नहीं भी, तो बात ही खत्म हो गई, ठीक है। यानी कि amendments to the bill suggested by Rajya Sabha may or may not be accepted by the Lok Sabha. Lok Sabha उसकी सुझाव को, उसके कुछ अमेंडमेंट को माने या ना माने, वो लोकसभा पर डिपेंड करता है। ये था मामला। तो ये चीज एक्स्ट्रा है, अगर फोर मार्क्स में आता है तो लिखना है, वरना इसको अलग याद करना है। बात समझ में आ गई। फिर वापस नीचे आना है, तीन स्टेज पढ़ चुके, उसके नीचे वो भी लिखना है, तीन नंबर में आता है तो फिर सीधा ये लिखना है क्या कि चलो भाई दोनों सदनों में बिल पास हो गया, कि जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित कर दिया जाता है तब उसे राष्ट्रपति जी के पास स्वीकृति के लिए भेजा जाता है। अब यहां पर एक बार और सुनना, बड़ा मजा आएगा।
दोनों सदन में बिल पास हो गया, ठीक। अब ये बिल जाएगा प्रेसिडेंट साहब के पास। प्रेसिडेंट साहब के पास बिल गया, हाँ साहब दे, देख लिया उन्होंने, राष्ट्रपति जी दे देंगे स्वीकृति, सीधे सिग्नेचर कर देंगे। स्वीकृति के बाद विधेयक बन जाएगा कानून। ये थी प्रोसेस। लेकिन सुनना, अब यहां पर राष्ट्रपति जी भी थोड़ी सी ताकत का इस्तेमाल करेंगे अपना। एक बार पूरी बोल दूं मैं, when a bill is passed by both houses it is sent to the president for his assent. The assent of the president results in in enactment of a bill into a law. फिर वो कानून बन जाता है। ये तो पूरा प्रोसेस है। अच्छा, ये बात कहाँ लिखी हुई है? ये बात लिखी हुई है आर्टिकल 111, 111 में, ठीक है, अनुच्छेद 111 में। ये भी याद कर लेना, साइड में बहुत काम आएगा। अनुच्छेद 111, ये हमारे संविधान के अनुच्छेद 111 में लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति जी किसी बिल को सहमति देंगे, सिग्नेचर करेंगे। अब राष्ट्रपति जी भी rajya sabha की तरह ही है, न्यूट्रल। क्या कि इनके पास बिल गया, इन्होंने बिल को देखा, इनका मन करा कि नहीं यार मैं इतना बड़ी पोस्ट सीधा साइन तो क्या करूं, इन्होंने भी असहमति जताई, बिल को भेज दिया, ठीक है, कि नहीं मुझे थोड़ा इसमें थोड़ा चेंजेस करो आप, ये कह के भेज दिया। बिल गया, बिल वापस गया, चाहे वो लोकसभा में जाओ चाहे rajya sabha में जाओ, राष्ट्रपति जी एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं। वापस सुन लो, प्रेसिडेंट उसको वापस से डिस्कशन के लिए एक बार वापस पुनर्विचार करो आप इसके ऊपर, रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज सकते हैं राष्ट्रपति जी, प्रेसिडेंट महोदय, ठीक है। लेकिन मैंने क्या कहा, एक बार, सिर्फ एक बार, एक बार भेज सकते हैं, ठीक है, ओनली वन टाइम, एक बार ही भेज सकते हैं। एक बार भेज दिया साहब, ठीक है। तो उन्होंने कुछ देखा दोनों सदनों में, rajya sabha लोकसभा जो भी, उसमें उन्होंने वापस किया, अच्छा राष्ट्रपति ने वापस भेज दिया, ठीक है, देखते हैं जो भी, उन्होंने कोई चेंज नहीं किया, लोकसभा rajya sabha ने कोई चेंज नहीं किया, वापस राष्ट्रपति जी के पास भेज दिया, ठीक है। अब राष्ट्रपति जी को मजबूरन साइन करने पड़ेंगे, ये कंपलसरी है, बस वो एक बार भेज सकते हैं, इसलिए राष्ट्रपति जी इस लपड़े में पड़ते ही नहीं, आया बस सिग्नेचर कर दिए। समझ में आ गई, ये है चीज। लेकिन आपको पूरा प्रोसेस जानना है। एक बार भेज सकते हैं, क्वेश्चन आया हुआ है कि अगर दोनों सदनों में बिल पास हो गया तो राष्ट्रपति जी के पास बिल आने के बाद राष्ट्रपति जी क्या कर सकते हैं? ऑप्शन, पुनर्विचार के लिए एक बार वापस भेज सकते हैं, दूसरा तुरंत साइन कर देंगे। कौन सा मतलब सही है, ज़्यादा सही है? तो एक बार पुनर्विचार के लिए यानी रिकंसिडरेशन के लिए प्रेसिडेंट महोदय, राष्ट्रपति महोदय वापस बिल को या विधेयक को भेज सकते हैं। फिट है दिमाग में बात, शाबाश। अब आओ इधर, अब वापस बात आई क्वेश्चन नंबर 15 की कि संसदीय समितियों की आवश्यकता क्यों पड़ी।
अभी अपने जस्ट इस क्वेश्चन के आंसर में लिखा था कि जो पार्लियामेंट्री कमिटीज हैं ये बहुत कुछ काम करती है, पढ़ा था ना अभी अपन ने कि ये सारे बिल को चेक कर लेती है ऑलमोस्ट, क्योंकि इसके अंदर सभी पार्टीज के लोग होते हैं और इसमें इनका काम बड़ा आराम से वो पूरा देख लेती है, छोटी मोटी गलती वलती निकाल देती है और उसके बाद में सदन को इनके हाउस को भेज देती है। <clears throat> अब समझना कि इनकी ज़रूरत क्या है, क्वेश्चन आ सकता है, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन, इसलिए मैंने जानबूझ के लिया इसको। तो आंसर देखो कि संसदीय समितियों की आवश्यकता के प्रमुख कारण ये है, the main reason for the need of need for parliamentary committees is first कि संसद केवल अधिवेशन के दौरान ही बैठती है, इसलिए इसके पास अत्यंत सीमित समय या फिर कम समय होता है। जब पार्लियामेंट का जो सेशन चलता है, ठीक है, जब अधिवेशन चलता है संसद का, तभी तो संसद बैठेगी, वरना संसद कोई पूरे बारह महीने थोड़ी बैठती है। जैसे विधानसभा होती है राज्यों में, तो विधानसभा पूरे ट्वेल्व महीने बारह महीने नहीं चलते, कभी कभी होता है, महीने में एक बार हो गया, दो बार हो गया, दो दो महीने नहीं हुआ अभी तो, ऐसा टाइम भी होता है, तो फिर काम कैसे चलेगा। इसलिए संसदीय जो पार्लियामेंट्री कमिटीज क्या करती है कि पार्ल ये तो जब सेशन हुआ तब चलती है, लेकिन ये बीच में उनको देख और जो भी कानून बनते रहते हैं उनको चेक करती रहती है। तो ध्यान रखना कि संसद केवल अधिवेशन जब होता है, अधिवेशन का मतलब जैसे कि आज आपने कभी सुना भी होगा कि आज विधानसभा चलेगी, मतलब आज विधानसभा का अधिवेशन है, आज विधानसभा सेशन है। आज लोकसभा चलेगी, मतलब आज लोग, अभी जैसे लोकसभा वापस स्टार्ट हुई है, इसका मतलब क्यों स्टार्ट किया अभी समझ गए ना, क्योंकि अभी जो एग्रीकल्चर बिल है, जो भी कृषि बिल है, वो वापस रिजेक्ट हो गया और वो अभी परसों लोकसभा के अंदर पास हो गया, rajya sabha के अंदर पास हो गया और उसको वापस रिजेक्ट कर दिया गया। तो ये अभी लोकसभा सेशन चालू हुआ है, इतने दिन बीच में नहीं चला था, बंद पड़ा था दो तीन महीने से, वो वो चीज़ है। तो रोजाना नहीं चलती संसद, इसलिए पार्लियामेंट्री कमिटीज तो अपना काम करती है पूरा बारह महीने, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो अधिवेशन के दौरान ही बैठती है, इसलिए इसके पास टाइम होता है कम। किसके पास? संसद के पास। Parliament sits only during session, so it have very limited time. एक कारण तो ये, इस वजह से इनकी जरूरत पड़ती है। दूसरा कारण, किसी कानून को बनाने के लिए उससे जुड़े जुड़े विषय का गहन अध्ययन करना पड़ता है, इसके लिए उस पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है और समय देने की आवश्यकता भी ज़्यादा होती है। कोई मेन सब्जेक्ट हो उसके ऊपर आपको भी बताएं, अपन भी वो मुश्किल जो चीज़ें होती है उस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देते हैं, है ना, उसको उस पर टाइम भी थोड़ा ज़्यादा लगाते हैं। वही चीज़ है, जैसे अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, मैं चाहता था ऐसे रीडिंग लगा देता क्या पढ़ते फिर आप, लेकिन मैं चाहता हूँ कि समझे, दिमाग में फिट होए, वरना कुछ नहीं मतलब रहेगा। तो जो मेन सब्जेक्ट उस पर गहन स्टडी करनी पड़ती है और जब डीपली अपन पढ़ते हैं तो टाइम चाहिए, ठीक है, वही चीज़ है। लेकिन इतना टाइम संसद के पास फिर अगर एक एक सब सब्जेक्ट वो संसद लेके बैठ जाएगी तो पूरा देश कैसे चलेगा, ठीक है। तो to make a law a thorough study of the subject related to it has to be done, for this it requires more attention and time. इसके लिए ज़्यादा ध्यान और टाइम की समय की जरूरत है, जो कि संसद के पास नहीं होता। दो मेन कारण है, नीचे वापस लिख रहे हैं, सीमित समय, ये रहा पहला कारण।
और सीमित समय समय के कारण संसद इन सब कार्यों को भली भांति नहीं कर पाती, ठीक है। Due to limited time parliament is not able to all these task well, therefore अतः संसद के सीमित समय और कार्य की अधिकता के कारण, क्योंकि टाइम है कम संसद के पास और काम है बहुत ज़्यादा, पूरे देश के कानून कायदे संसद बनाए जाते हैं तो काम है ज़्यादा, इस कारण संसदीय समितियों की आवश्यकता पड़ी। अब संसदीय समिति ऑलमोस्ट सारे काम सलटा देती है, सिर्फ संसद के अंदर आया और पास हो गया, ठीक है। एक जैसे कि कोई आप कुछ काम कर रहे हो, ठीक है, आपके एग्जाम की कॉपी है सपोज, ठीक है। अब आपकी एक स्कूल की एक एग्जाम्पल लेता हूं मैं कि एक स्कूल है उसमें हज़ार स्टूडेंट है, एग्जाम्पल ले रहा हूं, ठीक है, वन थाउजेंड स्टूडेंट है। अब वन थाउजेंड स्टूडेंट की अगर मार्कशीट के ऊपर प्रिंसिपल सर के सिग्नेचर होने हैं, ठीक है, या फिर आपके क्लास टीचर के सिग्नेचर होने, तो इन सब हज़ार मार्कशीट को सारे टीचर पहले तैयार करके पूरी जांच परख के कोई गलती वलती ना हो पूरे सेट कर देते हैं एकदम। प्रिंसिपल सर सिर्फ सिग्नेचर करते हैं बस, सीधा सटा सट सटा, क्योंकि हज़ार सिग्नेचर करना है, जबकि टीचर पचास जने काम कर लेंगे इसके ऊपर, तो उनको ज़्यादा जोर नहीं आएगा टीचर्स को भी, और प्रिंसिपल सर को भी नहीं, सिर्फ सिग्नेचर करने रहेंगे। लेकिन अगर प्रिंसिपल सर को ये कह दिया जाएगा आप ही तो इस मार्कशीट को चेक करो, चेक कर करके सिग्नेचर करो, तो फिर कितना मुश्किल हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। सेम लाइक that यहाँ मामला है, ठीक है। तो ये समझना है, अतः टाइम ज़्यादा, क्या नाम, टाइम की कमी है, काम ज़्यादा है, इस वजह से therefore due to the limited time of parliament and the excess of work, काम है ज़्यादा, तो the need for parliament committees arose, इसलिए इनकी ज़रूरत की आवश्यकता पड़ी। अब मैं एक दो छोटे क्वेश्चन और लेता हूँ, फिर अपना वीडियो जाएगा कंप्लीट। हाँ, अब देखो दो तीन क्वेश्चन और है कि सिक्सटीन है, why are parliament committees called miniature legislature. हालांकि अपन पढ़ चुके लेकिन ये कारण पूछ रहा है कि क्यों कहते हैं, वन मार्क्स में आ सकता है कि संसदीय समितियों को लघु विधायिका क्यों कहा जाता है। तो आंसर ये होगा कि संसदीय समितियों में सभी संसदीय दलों को प्रतिनिधित्व प्राप्त होता है, सभी दलों को, ठीक है, इसी कारण इन समितियों को लघु विधायिका कहते हैं। जिस जिस भी जो भी पार्टी है, चाहे सारी पार्टियों के एक एक दो दो बंदे लिए जाते हैं। All parliamentary parties get representation in parliamentary committees, that is why these committees are also called miniature legislature. बहुत इंपॉर्टेंट है रीजन लिखना, इसलिए मैं लिख के दे देता हूँ आपको, क्योंकि वन मार्क्स में जब आ जाए तो कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है, अच्छा बिल अलग अलग तरह के बिल होते हैं, ठीक है, बहुत सारे बिल होते हैं, लेकिन दो बिल के बारे में आपकी बुक के अंदर दिया हुआ है, तो दोनों के बारे में वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है कि सरकारी विधेयक किसे कहते हैं, what is a government bill, ठीक है। तो आंसर ये हो जाएगा कि मंत्री के द्वारा प्रस्तुत विधेयक को सरकारी विधेयक कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मंत्री जी के द्वारा, ठीक है। A bill proposed by a minister, मंत्री जी अगर बिल पास पेश करते हैं तो उसको, उस बिल को बोला जाता है गवर्नमेंट बिल है साहब, क्योंकि सरकार के आदमी है, सरकार का मंत्री है, तो वो गवर्नमेंट बिल के नाम जाना जाएगा, वैसे ही याद हो जाएगा। लेकिन आप निजी विधेयक, निजी का मतलब प्राइवेट, नाम में पता चला निजी, खुद का, व्यक्तिगत, मेंबर्स बिल, मेंबर्स बिल या फिर प्राइवेट मेंबर्स बिल एक ही बात है ना, पूरा लिखा हुआ जाए तो भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। प्राइवेट मेंबर्स बिल यानी कि निजी विधेयक, तो इसका मतलब होगा कि व्हेन ए नॉन मिनिस्टर, ठीक है, नॉन मिनिस्टर का मतलब मंत्री के अलावा, when a non minister proposes a bill it is called private members bill. मंत्री जी के अतिरिक्त अगर कोई और सदस्य विधेयक को पेश करे तो ऐसे विधेयक को निजी सदस्यों का विधेयक या फिर निजी विधेयक कहते हैं। हिंदी में भी आ सकता है निजी विधेयक या फिर निजी सदस्यों का विधेयक, बात एक ही है, निजी सदस्यों का विधेयक, कंफ्यूज होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अब यहां पर आप सोच रहे होंगे कि कोई और सदस्य कौन है ना, कहाँ गया कि विधेयक करें तो ऐसे विधेयक को, यानी कोई और सदस्य, कोई और सदस्य, कोई अलग मेंबर, इसका मतलब ये है कि उस डिपार्टमेंट का कोई और एमपी, समझ, समझ पा रहे हो भाई, सारे तो मंत्री नहीं बन सकते ना, 543 एमपी जाते हैं, 543, एमपी जा, जाते हैं, ठीक है, इसका 15% ही मंत्री बनेंगे, तो 15% मंत्री बनेंगे, 17 जो बनेंगे, तो सबके सब तो क्या बोलते हैं मंत्री नहीं बन सकते। तो अगर मंत्री महोदय एब्सेंट है या मंत्री महोदय की तबीयत खराब है, कोई और रीजन हो सकता है, तो उस उन्हीं की पार्टी का कोई और, और कोई मेंबर जाके उस बिल को पेश कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, इन सबको आपको बहुत ही ध्यान से समझना है, ठीक है ना, और सबको मेरे साथ के साथ लर्न करना है, ठीक है, ओके।